तो गाइज़ ले लिया मैंने यहाँ पे 300 ग्राम गोभी और गोभी को मैंने इस तरीके से मोटे मोटे टुकड़ों में, फूलों में काट लिया है और यहाँ पे ले लिया मैंने एक भगोना। भगोने में हम पानी गर्म करेंगे। पानी गर्म करने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी नमक और फिर मैं इसमें हल्दी ऐड कर दूँगी। साथ के साथ ही मैं इसमें गोभी भी डाल दूँगी, जो कि हम उबालेंगे। तो हम गोभी को एक उबाल आने तक उबालेंगे और उसके बाद मैं इसमें आलू छील कर धोकर अच्छी तरीके से साफ़ करके आलू भी डाल दूँगी, जिससे कि हमारे आलू भी सॉफ्ट हो जाएँ। यहाँ पे मैंने आलू धो लिए थे तो मैं आलू को भी डाल दूँगी और एक उबाल आने देंगे, ज़्यादा नहीं उबालेंगे, हल्का सा ही उबालेंगे क्योंकि हमें फाइनल तड़का बाद में लगाना है। साथ के साथ ही मैं इसकी तड़के की तैयारी भी शुरू कर दिया है। मिर्च ले लिया, अदरक, लहसुन और प्याज और तीन से चार टमाटर ले लिया है मैंने, जो मैं सारे एक साथ ही मिक्सर में ग्राइंड कर लूँगी। और इधर हमारी गोभी में भी उबाल आ गया तो गैस को कर दूँगी मैं बंद और कर लेंगे हम इसे ठंडे पानी में तुरंत के साथ, तुरंत के, तुरंत ही हम इसमें ठंडा पानी डाल के ठंडा कर लेंगे ताकि गोभी हमारी ज़्यादा सॉफ्ट ना हो जाए। तो मैंने यहाँ पे इसमें ठंडा पानी मिला लिया है और मेरा मसाला भी पीस के तैयार हो गया था। तो अब करेंगे हम फाइनल तड़के की तैयारी। तो मैंने ले लिया है यहाँ पे एक भगोना। भगोने में मैंने तेल ले लिया है। तेल की क्वांटिटी हम थोड़ी सी ज़्यादा रखेंगे क्योंकि हमारी गोभी की सब्ज़ी ज़्यादा है।
हेलो दोस्तों, मेरे चैनल जयंत सुधा ब्लॉग्स में आपका स्वागत है। I hope आप सब ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। और आज बनाएँगे हम आलू गोभी की सब्ज़ी, जो कि जो कि रस्सेदार वाली है। थोड़ी सी मैं हल्की सी ग्रेवी वाली बनाऊँगी, क्योंकि कुछ लोग होते हैं सूखी सब्ज़ी खा के बोर हो जाते हैं आलू गोभी की। तो मैंने सोचा चलो आज मैं रस्सेदार आलू गोभी की सब्ज़ी बनाऊँगी, जो कि हम चावलों के साथ भी खा सकते हैं, रोटी के साथ और पूरी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए मेरी वीडियो में आगे तक बनी रहिए दोस्तों कि मैं कैसे बनाती हूँ। तो मैंने सबसे पहले गोभी को उबाल लिया है, जो कि मेरी वीडियो में आप पहले देख चुके हैं। तो चलिए अब फाइनल तड़का लगाते हैं गोभी की सब्ज़ी को।
तो उसके बाद मेरे भगोने में जो मैंने तेल डाला था वो गर्म हो गया था तो मैं इसमें जीरा ऐड कर दूँगी और दो ग्रीन, एक ग्रीन इलायची काट के लंबे स्लाइस में डाल दूँगी। और उसके बाद जो मैंने बैटर पीस लिया था, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और प्याज का तो मैं उसको भी साथ के साथ ही ऐड कर दूँगी तेल में और इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे दो से तीन तीन मिनट के लिए। तीन मिनट के लिए हम इसे भून लेंगे और फिर उसके बाद मैं इसमें डालूँगी सारे मसाले, हल्दी, नमक, धनिया पाउडर, लाल मिर्च, हींग और कसूरी मेथी। और इसको मिला लेंगे हम दो से तीन मिनट के लिए। तेल में अच्छी तरीके से हम मसालों को भून लेंगे। अगर हमारे मसाले अच्छे भुनते हैं तो हमारी सब्ज़ी भी बहुत अच्छी बनती है। तो हम मसालों को भून लेंगे, ढक देंगे इसे दो मिनट के लिए। अभी और भुनेंगे हम इसको। हींग डाल दिया मैंने इसमें। हींग से हमारा हाजमा भी बहुत अच्छा रहता है सर्दी में। फिर से मैं इसे दो मिनट के लिए ढक दूँगी और जो मैंने सब्ज़ी ठंडी की थी वो मैं इसमें भगोने में ऐड कर दूँगी। तो मैंने डाल दिया यहाँ पे सब्ज़ी।
उसके बाद मैं इसमें पानी ऐड कर दूँगी, क्योंकि हमें थोड़ी सी ग्रेवी वाली भी बनानी है ये। और ज़्यादा चमचा नहीं मारेंगे, नहीं तो हमारी गोभी टूटने का डर रहेगा। इसे थोड़ा सा हम हिला लेंगे और दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे, ज़्यादा नहीं पकाएँगे क्योंकि हमारी गोभी पहले भी कुक हो चुकी है। तो इस तरीके से बनाएँगे हम और चावलों के साथ, रोटी के और पूरी के साथ इंजॉय कीजिए। और चावलों के साथ तो बहुत ही अच्छी लगती है गोभी की सब्ज़ी। एक बार इस बार विंटर में आप ज़रूर बनाइए दोस्तों। और बन गई है मेरी गोभी की, आलू गोभी की सब्ज़ी। तो मैंने लगा दिया इसमें ढेर सारा हरा धनिया, क्योंकि हरा धनिया बहुत ज़्यादा आ रहा है सर्दियों में तो आप इस तरीके से लगाइए और चावलों के साथ इंजॉय कीजिए, रोटी के, पूरी के। मानिए ज़रूर, एक बार मेरी ये रेसिपी ज़रूर बना के देखिए और आप खाते रह जाओगे जब बनाओगे। तो डाल लिया है मैंने इसे एक कटोरी में, सर्व करके दिखा रही हूँ मैं कि किस तरीके से बनी बनी है हमारी आज की सब्ज़ी। तो गर्मा गर्म आप सब्ज़ी को एंजॉय कीजिए चावलों के साथ। तो मैं तो आज इसे चावलों के साथ इंजॉय करने वाली हूँ दोस्तों, जो कि बहुत ही टेस्टी डिनर बनने वाला है हमारा आज का। तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी? कल फिर मिलेंगे हम एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए मिलते हैं। कल फिर मिलते हैं दोस्तों।